Guys welcome to this my channel Desi Ayurved में आपका स्वागत है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो देखने के लिए बेल आइकन की घंटी को दबाएँ। दोस्तों, आज की वीडियो में आज हम काकमाची का छुप लेकर आया हूँ। इसे हिंदी में मकोय, गुजराती में पिलूडी, अंग्रेजी में नाइट शेड कहते हैं। ये जो पौधा है इसे आप देख रहे हैं, इसमें छोटे छोटे फल लगते हैं, कच्चे पर हरे होते हैं और पकने पर काले काले फल दिखाई देते हैं। देख लीजिए, इसका जो फल होता है या इसके पंचांग, फल, फूल, पत्ते, डालियाँ और जड़ सभी अंगों को पंचांग कहते हैं। अगर इसका काढ़ा बनाकर पीते हैं तो घुटने के दर्द, अंडकोशों की सूजन, घाव, सूजन, पेट में अपच हो, कान हिचकी, आँखों के दुखने पर शारीरिक कमजोरी, प्लीहा में फायदेमंद होता है। इसके फल व पत्ते का सेवन करते हैं तो पेट का अल्सर ठीक होता है, प्यास लगने पर फायदा करता है, चर्म रोगों में भी फायदा करता है। और इसे किस तरह से प्रयोग करना है हम बात करते हैं। प्लीहा में यदि किसी की तिल्ली बढ़ गई हो वह भी इसके पत्ते का साग बनाकर खाएं। तिल्ली बढ़ जाने पर काफ़ी फायदेमंद करता है। बहुत लोगों के अंडकोश सूज जाते हैं, वेदना होती है, सूजन हो तो मकोय के पत्ते को गर्म करके वेदना स्थान पर लगाने पर फायदा होता है। बालों के सफ़ेद होने से बाल को काला करने के लिए मकोय के बीजों का तेल बाजारों में पंसारी की दुकानों में मिलते हैं। एक से दो बूंद नाक में डालने से बाल काले होने लगते हैं। मकोय बीजों का तेल नाक में डालने से बाल काले होते, बाजार में इसका तेल मिलता है। आपके कान के दर्द हो तो मकोय के पत्ते को पीसकर रस निकाल कर गरम करके इसके रस को कान में डालने से कान का दर्द ठीक हो जाता है। मुंह में छाले हो, कंठ गले की सूजन, दर्द खराश हो जाता हो तो इसका प्रयोग कैसे करना है? इसके पंचांग का काढ़ा बनाकर कुल्ली करने से ठीक हो जाता है। दिन में तीन चार बार कढ़े से कुल्ली करें। पेट में पानी भर जाने पर जलोदर की समस्या हो, गूदा सूज गई हो, पेट में मरोड़ हो, मुख से खून गिरता हो तो इसके पत्ते का साग बनाकर खिलाएँ और जलोदर रोग में इसके पत्ते का साग या इसके पत्ते का रस 10 से 20 मिली तक पिलाएँ। आँख दुखने पर आँखों में जलन हो, दर्द मकोय के हरे पत्तों को पीसकर इसमें फिटकरी डालकर आँखों पर बाँध दें या रस को दो बूंद आँखों में डाल दें। आँखों की समस्याओं में फायदा करता है, प्लीहा रोगों में भी फायदा होता है, लीवर की कोई भी समस्या हो उसमें भी फायदा करता है। 10 से 15 ग्राम मकोय के पंचांग का काढ़ा पीने से लीवर की बढ़ जाने की समस्या ठीक हो जाती है। यही प्रयोग पीलिया में भी कर सकते हैं या इसे भी पीलिया में करें। मकोय के काढ़ा 30 ग्राम में दो चम्मच हल्दी या पाँच ग्राम पाउडर मिलाकर पीने से पीलिया रोग ठीक होता है। इसके पंचांग को सुखाकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को या इसके काढ़ा को पीने से आपके अंदर आई हुई अंदरूनी कमजोरी, योनि के विकार, जिनको प्रमेह रोग हो वे भी ठीक होते हैं। आपको क्या करना है, इसके चूर्ण को दूध के साथ पाँच पाँच ग्राम दिन में दो बार सेवन करें। साथ में काढ़ा भी पचास एम एल दिन में दो बार सेवन करें। इससे आपके अंदर आई हुई अंदरूनी कमजोरी दूर हो जाती है। सर्दी जुकाम की समस्या हो, जुकाम में जब आँख नाक से मल ज़्यादा गिरने लगे तो इसके सूखे हुए पत्तों का धुआं सूंघने से से समस्याएँ ठीक होती है। आदाब, नमस्कार, Desi Ayurved.